हिसार से जहां मा बेटी की हत्या मामले में सुनवाई हुई है कोट ने आरोपियों को सजा सुनाई है कोट ने 16 आरोपियों को उम्रकैद की सजा सुनाई है आरोपियों पर सवा सवा लाग का जुर्माना भी लगाया है तो मा बेटे की हात्या मामले में सुनवाई किया है कोट ने और आरूपियों को आज सजा सुनाई है सोला आरूपियों को उम्रकाइद की सजा सुनाई गई है जादा जौनकारी के साथ समधाता राजेश कुंडू हमारे साथ फोल लाइन पर जुड़े है राजेश ये पूरा मामला क्या था जिस पर आज सुनवाई हुई है और क्या सजा मिली है चुले संपर्क नहीं बन पाया और लगातार फिर हम संपर्क साथने की कोशुश करनेंगे हिसार से बड़ी ख़वर आपको बता दे जहां मा बेटे की हत्या मामला था जुसमें आज कोट ने सुनवाई करते हुए 16 आरूपियों को उम्र कैद की सदा सुनाई है और आरूपियों पर सवा सवा लाग का जुर्माना भी लगाया है तो मा बेटे की हत्या मामले में कोट ने सुनवाई की आज और आरूपियों को सदा सुनाई है कोट ने 16 आरूपियों को उम्र कैद की सदा सुनाई है और इसके साथ जुर्माना भी लगाया है बतादे आपको 16 अरोपियों को उम्रकाद के साथ 77 अधूर माख रूपय का जुर्माना भी इन अरोपियों पर लगाया गया है इन अरोपियों ने मा बेटे की हत्या कीती हिसार का यह पूरा मामला था जहां मादे की हत्या मामले में आज कोट ने सुनवाई की है और आरोपियों को आज सजा सुनाई गई है सोला आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है और आरोपियों पर सवा सवा लाक रुपई का जुर्माना भी लगाया गया है तो इस आर से बड़ी ख़बर आपको बता दे लगातार यहां मा बेटे के हट्य मामले में ये सुनवाई हुई है और लगातार चाल रहा था इसमें सजा अब दी गई। आरोपियों को 16 आरोपियों को उम्र क्याद की सजा सुनाई गई है और आरोपियों पर सवा सवा लाक रुपई का जुर्माना भी लगाया गया है। आरोपियों को उम्र क्याद की सजा सवा सवा लाक रुपई का जुर्माना भी लगाया गया है।